समंदर के शहनशा की ये तस्वीर लैटिन अमेरिकी देश पेरू की है जहां इंसानियत की एक और मिसाल पेश की गई समंदर की गहरायों में राज करने वाली वेल मशली किनारे पर फसी है जिसे लोगों ने टूरिस्ट गाइड और प्रोफेशनल ड्राइवर्स की मदद से इसकी जान बचाई गर्मियों के मौसम में हर साल पेरू के उत्री तट पर वेल मशलीयां लोगों के लिए यहां आकरशन का केंदर होती है लेकिन इस बार ये वेल समुद्र के किनारे आकर फस गई फिर जो हुआ वो तस्वीरे आपके सामने है देखे कैसे ये लोग रसी की मदद से इस वजनदार वेल को समंदर की और खीच रहे हैं तो वहीं कुछ लोग पानी में उतर कर वेल को ठक्का देकर उसे पानी में पहुचाने की कोशिश कर रहे हैं काफी देर की मशक्खत के बाद इस विल को समुंदर के किडारे से दूर ले जाने में कामियाबी हासिल हुई वहीं पानी के अंदर पहुँचने के बाद समुदरी गोता खोरो ने मुस्तियादी दिखाते हुए विल को सुरक्षित समुदर की गहराई तक पहुचा दिया आपको बता दे कि आम तौर पर आर्किटिक महासागर में पाये जाने वाले इस हमप बैक विल का वजन चाली स्टन के आसपास का होता है जबकि इसकी लंबाई 18 मीटर तक होती है झाली स्टन के लाई दिए विल को अवजन चाली स्टन के विल कुछ दोग्स का विल को अवजन चाली से एक अवाले डिल को घड़ता है